शकरकंद को आपने कई बार cooker में पकाया होगा या अगर आपको भूनना हो तो आपने चूल्हे में भी भूना होगा, जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आता हुआ भुने हुए एक शकरकंद का। आज हम गैस में इसे भूनेंगे लेकिन बिना cooker के, और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है जैसे भुने हुए शकरकंद का आता है। Welcome back to my kitchen, मैं हूँ रामेश्वरी। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम शकरकंद लिए हैं। इसे हम आज पकाएंगे बिल्कुल नए तरीके से। इसका स्वाद बिल्कुल भुने हुए शकरकंद की तरह आएगा। तो सबसे पहले क्योंकि ये बहुत मोटे हैं इसलिए मैं इसे दो टुकड़ों में कट कर ले रही हूँ, जिससे कि ये आसानी से पक सकेंगे। मैंने इन्हें पहले धो लिया था, तो आप पहले इन्हें अच्छे से धो लीजिए फिर कट करिए। अब एक कटोरी में मैंने एक चम्मच पिसी हुई शक्कर ली है और आधा चम्मच देसी घी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप शक्कर नहीं ऐड करना चाहते तो यहाँ पर आप सिर्फ देसी घी बस ले लीजिए। अच्छे से इसे फेंट लीजिए थोड़ा। अब एक ब्रश की सहायता से या हाथों से भी आप इसे लगा सकते हैं। तो इस तरीके से इसे शकरकंद में चारों तरफ अच्छे से लगा देना है। इससे शकरकंद में बहुत अच्छा स्वाद आएगा। और इसी तरीके से अच्छे से चारों में मैंने लगा लिया है। तो आपको जितने भी शकरकंद पकाने हो तो उसे आप लेकर इसी तरीके से उसमें घी से कवर कर लीजिए। अब मैंने यहाँ पर बटर पेपर लिया है और उसे इस तरीके से लंबे स्ट्रिप्स में कट कर लिया है। आप इसकी जगह एल्युमिनियम फॉइल को भी यूज़ कर सकते हैं। इससे शकरकंद जलेंगे नहीं और बहुत अच्छे से पक जाएंगे। इस तरीके से पकाए हुए शकरकंद का टेस्ट एकदम भुने हुए शकरकंद के जैसे लगता है, तो वो बहुत अच्छा लगता है। अब एक कढ़ाई में मैंने नमक डालकर उसे थोड़ा सा गर्म कर लिया है पाँच मिनट, और अब इसके बाद इसमें मैं इस शकरकंद को रख दूंगी और इसे हम ढककर 10 से 15 मिनट तक पकाएंगे लो फ्लेम पर। कहीं से भी आँच बाहर नहीं निकलना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें और इसे धीमे आंच पर पकने दें। पाँच मिनट के बाद इसे आपको एक बार खोलकर पलट देना है इस तरीके से, ताकि दूसरे साइड से भी शकरकंद अच्छे से पक जाए। और फिर से इसे ढक के हमें पकाना है जब तक कि ये अच्छे से नहीं पक जाते। शकरकंद अगर पतले होंगे तो उन्हें ज़्यादा समय नहीं लगेगा पकने में, और अगर मोटे शकरकंद होंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा। तो उस हिसाब से आप इसे एक बार चेक कर लीजिए। अब लगभग 10 मिनट हो चुके हैं, तो एक टूथपिक की सहायता से हम इसे चेक करके देख लेते हैं कि अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से शकरकंद में टूथपिक चली गई है, तो ये बहुत अच्छे से पक चुके हैं। थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और फिर इसे इस तरीके से हम निकाल लेंगे। देख सकते हैं कितने अच्छे से पके हुए हैं शकरकंद।
इस तरीके से पकाए हुए शकरकंद का स्वाद एकदम भुने हुए शकरकंद की तरह आता है, जो बहुत tasty लगता है। तो अगर आपको भुने हुए शकरकंद का टेस्ट लेना है तो आप इस तरीके से शकरकंद पका लीजिए, तो आपको बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा शकरकंद का। इसके लिए आपको चूल्हा या कंडा जलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, गैस पे ही आसानी से आप इस तरीके से शकरकंद पका सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये शकरकंद छील रहे हैं, क्योंकि ये बहुत अच्छे से पक चुके हैं और इससे बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। तो हम आपको एक शकरकंद तोड़ के भी दिखा रहे हैं कितने अच्छे से पका हुआ है, एकदम सॉफ्ट पका हुआ है। ये देखिए कितना अच्छा सा पका है शकरकंद और खाने में बहुत tasty लगता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कीजिए। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.